बाईयो टंचिपिती वाले की जुदाई चल रही है देखो कितनी बड़ी हा जुदाई कर रहा है टिलर लेकिन नो वाले में एक खोल के चार-चार दोनों तरफ बच गे ये 11 का होना चाहिए था ताकि एक कखुर्पा और साइड माय जाता तो ये दुबारे चक्कर ना लाना पड़ता बहुत बड़ी है नडाई चल लिए देखो गजब अभी तो भाईयो हम इससे कर रहे हैं लेकिन छोटे ट्रेक्टर की तलासा है अगर कहीं सेकेंड एन मिलिया सस्ता सा तो लड़े लेंगें देखो ने में तो बहुत पैसे लगए है इच्छे कई ट्रेक्टर मेरे सामने आए हमने निकाल दिये वहाँ शामली फार्म ट्रेक की एजन्सी पे थे एक तो मिट्सु बीसी का था वो 180 कोन सा था बहुत अच्छी कंडिश एक सोना लिका का था फोर बाई फोर बस सुची के काम चल जाएगा लेकिन ही क्योंकि हमने अभी तीस इंस पर बॉया है गन्ना उसमें बोने में बहुत मेहनत पड़ी बबलू हमारा टंच वीदी के खिलापता लेकिन अपके इसने भी पास कर दिया कि कह रहा है पापा अब लिए वहारा सारा टंच कब होंगे एक तो आद्धा काम करना पड़ता है और सारा काम मसीन लिए से हो जाएग अज़िए अज़िए दोरे का खुट बो दिया हमने बा हाला कि बोना नीच यह था सडक का अगर हलका सा टेपर बना देते तो ट्रैक्टर उपर को थोड़ा चटगा राम से घुमता तो पिछली साइड कम तूटती है क्योंकि अब तो गन्ना चोटा है जब बड़ा हो जाएगा तो जैसे ट्रीलर ट्रैक्टर घुमेगा तो पिछ भाईयो इसमें हमने तीस इंच पे गन्ना बौया था घुमोंके बाद में इस खेत में महनत तबोत करनी पड़ी बहुत लागत लगा यह होने इसकी बहुत जुताई है लेकिन कोई बात नहीं इसमें हमने टंच भी दिखा ना पोग है क्योंकि एक अंख का गन्ना बोना था ताइम थानी, गर्मी जागा पढ़ रही हूँ, और इसमें हमने 30 इंच पर बोग दिया, देकिन बालक नराज होगे 30 इंच पर बोग है, क्योंकि इसमें बीज बहुत गेरना पड़ा, दुखना पड़ा उससे, तो हमारे बालक तैयार नहीं थे, टरंच बीदी को पसंद नही जब उसमें देखा महनत कम है, ट्रैक्टर से सारा काम हो जाए, तो बादली बरसा ही कह दिया, पापा पत्नची भी दिखाए बोया करेंगे, ज़्यादे लिकड़ो या कम लिकड़ो, भर एक धीरी धीरे इसके यंतर बना लेंगे, तो आज इसमें हमने हल ना चलागा, ना क कि देखें, जब ये चलाना आया मैं नहीं था कहीं भार था, ये डोली छोड़ दी गई, तो पुनीते ने बड़े थपक्का बनाईती बड़ी बड़िया, और इसमें खादवाद डाला खाई पड़ा, तो भाईयो इसमें घिमों कहीं है, भाईयो कुन्दा निवटिया, हम अब बड़ी शांती सी मिली, बस अब लाइन का काम रह गया, वीटू वैल चाल लो करेंगे, हफ्ते दस दिन में हो जाएगा, वो ट्रेक्टर नहीं मिला, वो जो खंबे को पाड़ का दूसरे जगा गाड़ दे, हमारे छेतर में दूर दूर हैं बहुत, निकट होगा तो ज चारी ले गई यहां से, एक होजी इंक पर रंग सा तवान लगा, जमाओ बड़ी है लेकिन इसकी बड़भार कम है, तो दूसरा खेत है, उसका जमाओ से अच्छा है, इसमें हमें एक फायदा है, ट्रेक्टर स्टार्ट करो, अपना लाओ जुताई कर दो, अगली बार एक टीलर लेंगे गया रहेगा, और जो छोटे टेक्टर से काम चल गया, तो छोटे का जुगाट कराएंगे, कोई बात नहीं देखो, खेती करनी है, बड़ोगी निसान नहीं है, तो इसके लिए यह अंत्र खरी देने का कोई दिक्कत नहीं है, कहीं मिल सकता है, बहुत, 4x4 ब बेज़ दे, मैंने अपने आदमी को बता दिया सबसे, अभी इसके बाद बबलू अगले खेत में चलाएगा, यह अगला खेत है, भाईयो इसने तबियत खुश कर दी, इसका जमाओ और बहुत सुन्दर चला है, एक दिन पहला है, बस यह एक आंका है, वो दौनका है, अभ ट्रैक्टर से बड़े से मैसी से बबलू अभी जोता है, यह देखिए, बहुत सोनी चुदाए होगी, और अब, यह धोरे का खुट थोड़ा सा रह गया, इसे फावले से कर देंगे, और बबलू अब दूसरे खेत में आ गया है, ट्रैक्टर लेकर, यह देखिए, भाईयो, इसमें जी लगता है, क्योंकि इसका गन्ना बहुत अच्छा चल रहा है, अब हम इसकी खुदाए निकरने के, एक बार खुर्पी निकलगी, एक बार खुदाए करवा दी पावले से, खुद की है, यह देखिए, अब इसकी जुताए हो जाएगे, और दो दिन बाद फिर पाणी दे दे दिया जाएगा, यह मुत्था कोई स्प्री ने कर रहा है, कि आहमने है अब तक, यह तो जुताए होगी, अपना आप सुख जाएगा, देखे जुतने के बाद कितना जी लग रहा है खेतना, यह देखिए, भाईयों यह खूड आज पुनीते हैं, खुद्दा है, यह देखने के लिए कि इससे क्या फरक पड़ेगा, सिरफ यह खूड खुद्दा है, मैसी 243, डी आई 50 HP, टंच भी दिखी चुताए करते हुए, यह को कटडे इस तरह से हिलाए जाते हैं हमारे, छोटा सा लवा रहा है, इसको यह भगा रहा है सड़क पर, तो यह धीरी धीरी रास्ता पकड़ने लगते हैं, समझ जाते हैं, बस अभी छोटा है, अगले सीजन में इसको पर बुग्गी का जुवा रख दिया जाएगा, इस दोरे के खुड से एक फाइदा हुआ, अंदर का यह भाड़ सानी चमकेगा, इस फड़ा ओल्ला हो जाएगा परदा, वरना यह दो डाई मीटर खेत खाली सा दिखाए देता, अब आई इसलिए हमने गोया है, बड़े समय अगली बार 11 गाटीलर रहेंगे देखो यह है समस्या नोवाले से अब यह चार खुर्पे हैं यह इतना फाट रहे गया हमारा इसमें दुबारा लाना पड़ेगा यह है तो ग्यारे का बलके तेहरे का ज्यादे बढ़िया रहेगा क्योंकि अभी दो खुर्पों की जगा बश रही है बिल्कु सही है तेहरे का ज्यादे में दो तेहरे में एक बीच का खोल दो तो बारे शै इदर शै उदर बहुत गजब काम करेगा तेहरे का ज्यारे का ने काम करेगा देखो यह चार खुर्पे है और काफी जगा बचकी है तो भाई यह दो खुर्पे और चीए पक कम है ग्यारे का खोल दा लेकिन तेहरे का चीए जी टीलर चोलो करते हैं जुगाड चोटा अगर ट्रैक्टर नहीं है तो बड़े ट्रैक्टर पर तेहरे का टीलर चीए लेकिन यह इतनी काम करेगा इतना ही छोटी है फिर जुरूत पिनी पड़ेगी यह तो दो बार ट्रैक्टर घुमा रहे हैं दो बार नहीं सिर्फ फिर एक बार में काम हो जाएगा यह देखिए चार खूड यह दर आए चार इधर तेहरे का बिल्गु फिक्स आएगा तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो और हमारा गन्ना ठीक लगा हो तो लाइक करना हमें यह ट्रिक पसंद आगी है फाइनल कर दिया क्योंकि दोनों लड़कों ने पास कर दी तो मैंने भी पास कर दी जोड तो मैंने लगाए थे बोबलू पुनीत तो पहले घबरा रहे थे लेकिन अब अलाम दिखाए दिया तो यह अच्छा लगा नमस्काल यह देखें दुबारे ट्रेक्ट लाना पड़ रहा इस खुड में तो दुगना तेल फुक रहा है अगर तेहरे का टीलर होगा तो यह दुबारे नी आवशकता पड़ेगी यह भाईयों साट इंच पे है बारे पंजे साट पांच फुट पे और साट इंच भाई तो हमारे यह बता रहे हैं जो इसे बोरे हैं कि इससे जो आप बोरे उससे पलस जाएगा थोड़ा लेकिन अगर पांच चार कुंटल भी कम निकला तो भी हमें यह इच्छा लगा लाकत तो बहुत बच रही है हमारी भाई इसमें एक दिक्कत आ रही है वो जो इस्ट्रेव आरसी नहीं होती साइड में सपोर्ट होती है जैसी सवराज मात्ती है सोना लिका में आप तो हर ट्रेक्टर दे रहे हैं वह होनी चाहिए मैसी में यह जंजीर दे रखी है यह थड़ा बहुत इधर उधर कुहलता है वो साइड की सपोर्ट होनी बहुत ज़रूरी है यह देखिए लगी तो है लेकिन यह चैन सिस्टम है यह धिली हो जाए यह तिंगे मतलब पूरी टाइट नहीं हो पाती इसमें वो लगानी पड़ेगी जंजीर हटाक है जो सवराज में हैं सोना लिका में हैं वो ट्रेक्ट एक पट्टी पर दो दोनों तरफ है लेकिन चाल बनती है इसमें टाइट करने के बाद भी रूटावेटर हमारा तिरसा चलता है क्योंकि इसमें कम से दो इंच की चाल है वो चाल नहीं होनी चाहिए बिल्कुल टाइट हो जाना चाहिए यह देखें टीलर कितना बड़िया निकला दोनों तरफ निकलता चला गया